हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी अभी आप लोगों के लिए एक और नई भर्ती लेकर आ चुका हूं। जी हां दोस्तों, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयुर्विज्ञान संस्थान विभूति खंड गोमती नगर लखनऊ से दोस्तों नई भर्ती निकाली गई है। 180 पदों पर यह भर्ती आ चुकी है, आप लोग यहां पे देख सकते हैं। इसका दोस्तों 100 नोटिफिकेशन आ चुका है। इसके साथ ही एक और नई अपडेट दोस्तों इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूं। जी हां, nurse sister grade second admit card के बारे में, क्योंकि आज 25 जनवरी और आज आप लोगों का एडमिट कार्ड आएगा। तो दोस्तों कब एडमिट कार्ड आएगा, कैसे एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, इसकी भी जानकारी देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयुर्विज्ञान संस्थान लखनऊ सीधी भर्ती 2023। दोस्तों 180 पदों पर Non-PG Junior Resident की यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। दो पोजीशन पर ये वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है और इसमें दोस्तों काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। और यह नोटिफिकेशन जो है अमर उजाला ई पेपर यानी कि अमर उजाला न्यूज़ पेपर में 100 नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है। इसके लिए आप लोग 15 फरवरी 2023 तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो इस भर्ती के बारे में सबसे पहले जानकारी देंगे। इसके बाद इस वीडियो के लास्ट में nurse sister grade second admit card के बारे में जानकारी देने वाले हैं। तो बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो बनने वाली है, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। चलिए दोस्तों आपको लेके चलते हैं शॉर्ट नोटिफिकेशन पर और इस नोटिफिकेशन के बाद दोस्तों बात करेंगे nurse sister grade second admit card के बारे में। देखिए दोस्तों, यह यहाँ पे आप लोग देखिए एक कटिंग है और यह न्यूज़पेपर की कटिंग है अमर उजाला। यहाँ पे देखिए अमर उजाला राजधानी और ऊपर देखिए सबसे पहले लखनऊ बुधवार 25 जनवरी 23 पेज नंबर 4 पर आप लोग जैसे यहाँ पे आओगे तो यहाँ पे देख सकते हैं, दबाव में ना आए डिप्लोमा इंजीनियर पाठक। क्लियर है, अमर उजाला लखनऊ सिटी आज ही की डेट में 25 जनवरी की डेट में यह दोस्तों शॉर्ट नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है। ये यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। सबसे पहले देखिए नोटिफिकेशन डेट यहाँ पे मेंशन किया गया है 24 जनवरी 2023। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयुर्विज्ञान संस्थान विभूति खंड Gomti Nagar Lucknow, pin code 226010। Notification number है यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। और notification for recruitment non PG non PG junior resident यहाँ पे बोला जा रहा है। Online applications are invited from eligible Indian nationals for filling a post of non PG junior resident in various department of doctor Ram Manohar Lohia institute of medical sciences Lucknow.
एक साल की आपकी रेजिडेंसी की ड्यूरेशन होगी और इसमें दो पोस्ट है। नंबर वन देखोगे तो एक पोस्ट है जिसमें जूनियर रेजिडेंट्स की यहाँ पे 179 वैकेंसी है और जूनियर रेजिडेंट्स डेंटिस्ट्री की यहाँ पे जो एक वैकेंसी है, यानी कि टोटल 180 वैकेंसी यहाँ पे रखी गई है और इसमें एक साल की आपकी ड्यूरेशन होगी। लेवल टेन के अंतर्गत आपको सैलरी मिलेगी, जिसमें मैक्सिमम सैलरी की बात कर लेते हैं तो अभी ये बेसिक सैलरी की बात करेंगे। Basic salary fifty six thousand hundred rupees plus आपको अलाउंस भी दिए जाएंगे रूल्स के मुताबिक। तो सैलरी काफ़ी अच्छी होगी। सैलरी यहाँ पे साठ हज़ार प्लस आपको मिलने वाली है जूनियर रेजिडेंट में और ये काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। एक सौ अस्सी पदों पर दोस्तों ये भर्ती निकाली गई है। इसमें आप लोग जो हैं देखोगे वेबसाइट है और इसी वेबसाइट पर 26 जनवरी 23 से आपको ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगा, यानी कल से आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। कल आप लोगों का फुल नोटिफिकेशन वेबसाइट पर आ जाएगा और कल से आप लोग जो हैं 15 फरवरी शाम को 5 बजे तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो आज शाम को, आज 25 जनवरी, आज शाम को 5 से 6 बजे के बीच में, नहीं तो कल दोस्तों सुबह 10 बजे के आसपास आप लोगों का 180 पदों पर non PG non PG junior resident की यहाँ पे नोटिफिकेशन, जो फुल नोटिफिकेशन है ये दोस्तों वेबसाइट पे आ जाएगी और कल से आप लोग फॉर्म को अप्लाई करोगे। अंतिम तिथि 15 फरवरी 2022, 15 फरवरी 2023 शाम को 5 बजे तक फॉर्म को अप्लाई करोगे, 2023 है, है ना। और यहाँ पे सबसे अच्छी बात बता दें तो अभी जो है परमानेंट वैकेंसी नहीं है, जी हाँ। बाकी अब मैं बात करूँगा नर्स सिस्टर ग्रेड सेकंड के बारे में, जिसका आज एडमिट कार्ड आने वाला है। चलिए सबसे पहले मैं नोटिस यहाँ पे दिखा देता हूँ वेबसाइट पे ले जाकर। देखिए दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है और यहाँ पे आप लोग वेरीफाई करिए डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयुर्विज्ञान संस्थान, जी हाँ दोस्तों वेबसाइट है और लेटेस्ट न्यूज़ यहाँ पे ओपन हो चुका है। यहाँ पे देखोगे notice regarding CBT examination for the post of sister grade second to be held on nine February 2023, download now. तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो नोटिस यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी। इस नोटिस की जानकारी हमने आपको पहले ही दे दी है और इस नोटिस को अगर आपने देख लिया है तो आप लोग जो है वीडियो को स्किप कर भी सकते हैं। बाकी इस नोटिस में ही एक इम्पोर्टेंट जानकारी है जिसकी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे, इसके बाद आगे की अपडेट देंगे। Doctor Ram Manohar Lohia institute of medical sciences, Vibhuti Khand, Gomti Nagar, Lucknow, pin code two two six zero one zero. यहाँ पे डेट मेंशन है 16 जनवरी 2023। नोटिफिकेशन नंबर है या रेफरेंस नंबर है 2992। क्लियर है, इसे आप लोग देख लो। इसके बाद जैसे आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पे बोला गया कि 9 फरवरी 2023 को दोस्तों वेरियस सेंटर्स, यानी कि टोटल दोस्तों बहुत सारे यहाँ पे सेंटर्स बनाए गए हैं, 90 यहाँ पे सेंटर्स बनाए गए हैं पूरे भारत में। अक्रॉस से अगर बात करेंगे कंट्री में आपके 90 90 वेरियस सेंटर्स बनाए गए हैं। पहले भी मैंने आपको अपडेट कर दिया है और इस 90 एग्जाम सेंटर पे आप लोगों का एग्जाम जो है होगा। 43, फोर्टी थ्री थाउजेंड प्लस बच्चों ने यहाँ पे फॉर्म को फिल किया है और इसमें 25 जनवरी 23 को दोस्तों आपका एडमिट कार्ड जो है वेबसाइट पर लाइव कर दिया जाएगा। ये आप लोग देखिए डेट यहाँ पे मेंशन है 25 जनवरी को दोस्तों आप लोगों का एडमिट कार्ड आने वाला है। और जैसे आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पे देखोगे note to download hall ticket kindly go to the recruitment section on the institute website on 25 January 23। दोस्तों रिक्रूटमेंट सेक्शन पे जाओगे वहाँ पे आपको हॉल टिकट डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, उस पर क्लिक करके लॉगिन करके आप लोग जो हैं क्या कर सकते हो, एडमिट कार्ड दोस्तों डाउनलोड कर सकते हो। आज ही की डेट में आपका एडमिट कार्ड आएगा। अभी तक एडमिट कार्ड नहीं आया है तो आज आपका दोस्तों कब एडमिट कार्ड आएगा तो बता दूं आज शाम को पाँच से छः बजे के बीच में 101% मैं गारंटी से कह रहा हूं कि आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, 101% गारंटी से बोला कि आज शाम को पाँच से छः बजे के बीच में आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। नहीं तो आज तीन से तीन से चार बजे के बीच में या चार बजे से पाँच बजे के बीच में भी 95% चांस है एडमिट कार्ड आ जाएगा। तो तीन से पाँच बजे के बीच में आप लोग एक बार चेक कर लेना, नहीं तो 100% पाँच से छः बजे के बीच में तो आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। क्लियर है? जैसे ही आप लोगों का एडमिट कार्ड आ जाएगा सबसे पहले मैं इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। बाकी दोस्तों देखिए रिक्रूटमेंट पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है और यह दोस्तों रिक्रूटमेंट सेक्शन है और इसी सेक्शन पे आपको आना है। और यहाँ पे आओगे तो एक ऑप्शन शो कर रहा है डाउनलोड हॉल टिकट, यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन भी आ चुका है, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो लॉगिन पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है। सबसे पहले यूजर नेम यहाँ पे दीजिए, इसके पास पासवर्ड आपको देना है, इसके बाद लॉगिन करना है और लॉगिन करने के बाद जो है दो सेकंड के अंदर अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। तो जैसे ही आपका एडमिट कार्ड आएगा मैं इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। धन्यवाद।